बॉलिवोड से इस वक्त की सबसे बड़ी ख़बर सामने आ रही है बॉलिवोड अविनेता शक्ति कबूर के बेटे सिधान कपूर को बैंगलूरू पुलिस ने खिरासत में ले लिया है और मेडिकल जांच में भी सिधान के ट्रक्ट लेने की पुष्टी रो चुकी है आपको बता दें शक्ति कबूर के बेटे और शक्ति कबूर के भाई सिधान बॉलिवोड में कई फिल्मों में काम कर चुके हैं लेकिन उन्हें कुछ खास सफलता नहीं मिली सिधान्थ ने फिल्म शूट आउट एडवडाला से डेब्यू किया था इसके बाद वो अनुरा कश्यप की अगली फिल्म में नजर आय तो वहीं शद्द कबूर के साथ उन्होंने स्क्रीन शेर करी थी फिल्म हसीना पार्कर में सिधान्थ इसके लावा वेब सिरीज में भी काम कर चुके हैं इस बीच मीडिया ने शक्ति कबूर से भी बात करने की कोशिश करी है इसके जवाब में शक्ति कबूर ने का है कि उन्हें अब तक कोई भी जानकारी नहीं है कि सिधान्थ को क्यूं गिरफतार किया गया है उन प्रच मामले में बैंक गूरू पुलिस ने सिद्धान को रासत मिलिया है और मेडिकल जांच में भी सिद्धान के ड्रक्त लेनी की पुष्टी रोचुकी है। को बता दें शक्ति कपूर के बेटे और शद्धा कपूर के भाई सिद्धान बॉलिवुड में कई फिल्मों में काम कर चुके हैं लेकिन उन्हें कुछ खास सफलता नहीं मिली। सिद्धान ने फिल्म शूट आउट एडवडाला से डेब्यू किया था। इसके बाद वो अनुरा कश्यप की अगली फिल्म में नजर आये तो वहीं शद्धा कपूर के साथ उन्हों ने स्क्रीन शेर करी थी फिल्म हसीना पारकर में। सिद्धान इसके लावा वेब सिरीज में भी काम कर चुके हैं। इस बीच मीडिया ने शक्ति कपूर से भी बात करने की कोशिश करी है। इसके जवाब में शक्ति कपूर ने कहा है कि उन्हें अब तक कोई भी जानकारी नहीं है कि सिद्धान को क्यूं गिरफतार किया गया उनका कहना है कि हम लगातार से दान को कॉल कर रहे हैं लेकिन फोन उट नहीं रहा है